अस्सलाम वालेकुम friends, welcome my YouTube channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बिना मिल्क पाउडर के बहुत ही जल्दी बन जाने वाली और खाने में बहुत ही टेस्टी kheer ki recipe. तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक लीटर दूध। आप यहाँ पे कोई भी दूध यूज कर सकते हो। मैंने यहाँ पे पैकेट का दूध लिया है। अब इसे हम एक पैन में डाल के इसे हम उबलने के लिए रख देंगे। जब तक हमारे दूध में उबाल आता है तब तक हम अपने चावलों को पीस लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिए थे आधा कप चावल। इसे मैंने पाँच मिनट के लिए भिगो दिया था और अब इसे हम एक ग्राइंडर जार में डाल देंगे। बिना पानी का हम इसे बिल्कुल दरदरा सा पीस लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे चावल कितने अच्छे से दरदरा सा पीस चुके हैं। अब हम कुछ ड्राई फ्रूट लेंगे, इसे हम चॉप कर लेंगे। आप अपने मनपसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हो। यहाँ पे हमारे दूध में भी उबाल आ चुका है। मैंने बिल्कुल इसे मीडियम फ्लेम पे रखा हुआ था और सिर्फ मैंने एक ही उबाल आने दिया है। और एक उबाल के बाद अब इसमें हमने जो चावल पीस के रखे हुए हैं वो हाथों से हम ऐसे मसलते हुए इसमें हम डालेंगे और हमारा इस टाइम पे जो फ्लेम है वो बिल्कुल लो रहेगा ताकि दूध में कोई लम्स ना पड़े और ये चावल गिठाने जैसे ना बने। बिल्कुल हमने लो रखना है। अगर आप फर्स्ट टाइम बना रहे हो तो आपने गैस को बंद कर देना है और फिर इसे डालने के बाद अच्छे से चावलों को दूध में मिक्स करने के बाद फिर आप इसे गैस पे रख के और इसे बिल्कुल हल्का हल्का नीचे से चलाते हुए हम इसे कुक करेंगे। चावलों को डालने के बाद तकरीबन 10 से 15 मिनट हम इसे बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे कंटिन्यूसली चलाते हुए हम इसे कुक करेंगे ताकि जो हमारा चावल है वो अच्छे से पक जाए। अब यहाँ पे हम कुछ ड्राई फ्रूट्स लेंगे, इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। इसका हम बिल्कुल फाइन पाउडर बना लेंगे और इसे हम डाल देंगे खीर वाले दूध में। इसे हम ऊपर से हल्का हल्का छिड़कते हुए हम डालेंगे ताकि इसमें भी कोई लम्स ना है। इससे क्या होता है कि गाढ़ापन आता है दूध में, तो इससे में आपको फिर मिल्क पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं होती है गाढ़ा करने के लिए, या फिर आपको अपना दूध बहुत ज़्यादा पकाना नहीं होता। और जब आप ड्राई फ्रूट वाले पाउडर इसमें आप डालें तो उस टाइम पे अपने जो गैस का फ्लेम है उसे बिल्कुल लो रखें और डालते समय बिल्कुल हल्के हाथों से इसे छिड़कते हुए डालें। और अच्छे से इसे मिक्स करने के बाद तकरीबन हम इसे मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट कुक करेंगे। पाँच मिनट के बाद हम इसमें डालेंगे एक कप चीनी। आप अपने हिसाब से मीठा कम ज़्यादा कर सकते हो। अब इसमें हम डालेंगे इलायची। अगर आपके पास इलायची पाउडर है तो आप इस पॉइंट पे इसमें आधा चम्मच इलायची पाउडर डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे दो इलायची तोड़ के डाले हैं। अब सब कुछ अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे पाँच मिनट हाई फ्लेम पे कुक करेंगे ताकि जो हमारा चीनी है वो खीर में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रीमी और बहुत ही जल्दी बन जाने वाली खीर बनके रेडी है। और इसे बनाने में बीस से बाईस मिनट ही लगे हैं। तो आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी Recipe कैसी लगी। अगर आपको हमारा video अच्छा लगा हो तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें और फैमिली फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर करना मत भूलें। हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।